ना गठबंधन है, ना जुगाड़ तुगाड़ है, इस बार बिल्कुल साफ़ है कि सरकार जो है वो कहीं ना कहीं साफ़ तरीके से बीजेपी की बनती नज़र आ रही है। 160 से ऊपर जा चुके हैं। विधानसभा में भी जो आ, कमल है वो यूँ करके खिल रहा है, कांग्रेस सिमटी हुई नज़र आ रही है। हमारे साथ हमारे मुख्य संपादक अनुराग जी जुड़े हुए हैं। सर, साफ़ तरीके से अब जो है कमल खिल चुका है।
कमल खिल चुका है। मध्यप्रदेश नहीं, अन्य राज्यों में भी पाँच राज्यों में चुनाव थे, चार की गिनती चल रही है। अगर हम देखें तो हर जगह जो बहुमत है वो बीजेपी के पास है, अगर तेलंगाना छोड़ दें तो। दक्षिण में बीजेपी की स्थिति ठीक नहीं है, कभी नहीं रही सर। कर्नाटक में सरकार थी, वहाँ चली गई, इसलिए बहुत मायने नहीं रखता। लेकिन खास करके मध्यप्रदेश, राजस्थान, chattisghar, तीन राज्यों की बात करें तो वहाँ कमल खिल रहा है। इसमें ज्योतिषी फेल हो गए, एग्जिट पोल भी फेल हो गए। एग्जिट पोल कह रहे थे कि chattisghar में भूपेश बघेल की सरकार रिपीट होगी, तो अब नहीं लग रहा कि भूपेश बघेल अपनी सरकार बना पाएंगे। राजस्थान में कहा जा रहा था कि गहलोत साहब का काम ऐसा है कि अशोक गहलोत फिर सरकार बना लेंगे। एग्जिट पोल के हिसाब से वहाँ भी मामला फेल हो गया है। खाली मध्यप्रदेश को लेके एग्जिट पोल सही साबित हुआ है। हालांकि चार आठ एग्जिट पोल मुख्य थे, उनमें से चार जो हैं वो फेल हो गए हैं और चार पास हो गए हैं। एग्जिट पोल पे भी पूरी तरह भरोसा नहीं किया जा सकता। लेकिन मध्यप्रदेश में बहुत शानदार विक्ट्री बीजेपी की हुई है। बीजेपी की मतलब रुझान जो अभी तक क्या है, हाँ हाँ, उनमें से चार में जहाँ गिनती चल रही है, तो अपन तेलंगाना की बात करके
पांच पांच राज्यों में सर चुनाव थे। बिल्कुल। मिजोरम में हम आपको बता दें कि आज काउंटिंग नहीं हो रही है, उनकी काउंटिंग कल होगी।
अभी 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 जो स्थितियां बनी हैं उसमें आप देखिए कि राजस्थान में बीजेपी को बहुमत मिल रहा है और राजस्थान के बारे में शेफाली ये धारणा है कि वहाँ सरकार बदल दी जाती है। इस बार जिसकी सरकार है अगली बार नहीं रहेगी। तो मतदाताओं ने अपना धर्म वहाँ निभाया है और कांग्रेस की सरकार वहाँ से जाती नजर आ रही है और बीजेपी वहाँ सरकार बनाएगी। वहाँ भी कोई चेहरा नहीं था, लेकिन मान के ये चला जा रहा है कि वसुंधरा राजे सिंधिया अगर सरकार बनती है तो वहाँ मुख्यमंत्री होंगी। chattisghar में कोई चेहरा नहीं था, लेकिन मान के चला जा रहा है कि वहाँ रमन सिंह फिर मुख्यमंत्री हो सकते हैं। chattisghar में जो जीत की तरफ बीजेपी बढ़ चली है, चौवन सीटों पर बीजेपी आगे है, चौंतीस पर कांग्रेस और दो पे अन्य, तो वहाँ भी स्थिति ठीक है। मध्यप्रदेश की बात करें तो 160 का जादुई आंकड़ा, जिसको कहते हैं क्लीन स्वीप, वो बीजेपी के पक्ष में। आप देखिए कि 160 के आंकड़े पे बीजेपी पहुंच गई है और कांग्रेस जो है वो बड़ी बुरी स्थिति में है।
बिल्कुल सिमट के रह गई है कांग्रेस। हम आपको बता दें कि पांच राज्यों में चुनाव हुए थे, मिजोरम में काउंटिंग आज नहीं है, वो कल होगी। और बाकी जो chattisghar, मध्यप्रदेश, राजस्थान की जो पिक्चर है वो क्लियर हो चुकी है कि जो कमल है वो अब खिल चुका है। तो सिर्फ एमपी के मन में मोदी नहीं है, राजस्थान और chattisghar के मन में भी मोदी की जगह बरकरार है।
लेकिन इसमें सबसे मज़े की बात यह है कि मुख्यमंत्री का चेहरा नहीं था, मोदी थे। तो इसको आप मोदी मैजिक कह सकते हैं कि मध्य प्रदेश में, chattisghar में और राजस्थान में जो चला वो मोदी मैजिक है।
बिल्कुल।
अगर मोदी मैजिक नहीं होता तो यकीन मानिए इन राज्यों में स्थितियाँ बड़ी विषम हो सकती थी भारतीय जनता पार्टी के लिए। इस बात को ना शिवराज सिंह कह सकते हैं कि मोदी मैजिक नहीं है, ना रमन सिंह कह सकते हैं और ना वसुंधरा राजे, कोई नहीं नकार सकता।
कतई नकारा नहीं जा सकता।
ये मोदी मैजिक है, मोदी मैजिक की जीत है। आपकी लाडली की जीत हम कह सकते हैं। राजस्थान में हम कह सकते हैं एंटी इनकम्बेंसी का मामला था, यही मामला chattisghar में था, कुछ नहीं था। एक एक दो शब्द, मोदी और मैजिक, मोदी का जादू।
सर, अब अब ये मोदी और मैजिक और ये सब बातें जो हैं वो तो साफ हो गई हैं। मध्य प्रदेश में चेहरा नहीं है सर मुख्यमंत्री का, और लगभग पांच छह चेहरों पे चर्चाएं हैं।
चेहरा चेहरा तीन, चेहरा तीनों ही राज्यों में नहीं है। मैंने जो आपसे कहा कि राजस्थान में वसुंधरा राजे सबसे बड़ी नेता है तो उन पर दांव खेला जा सकता है।
बिल्कुल
chattisghar में रमन सिंह है तो उन पर दांव खेला जा सकता है। मध्य प्रदेश की जीत के हकदार शिवराज नहीं है, क्योंकि अगर शिवराज सिंह होते तो उनका चेहरा होता, और लाडली के कारण जादू चलाए, वोट पड़ा है, सब मान सकते हैं।
बिल्कुल।
लेकिन पार्टी ने शिवराज सिंह पे भरोसा नहीं जताया था, उनको कमान सौंपी थी, वो मुख्यमंत्री करते रहे। लेकिन कई सारे चेहरे अगर आप देखें तो फग्गन सिंह कुलस्ते से लेकर प्रहलाद पटेल तक, कैलाश विजयवर्गीय, नरेंद्र सिंह तोमर, और जो पर्दे के पीछे चेहरे हैं उनमें गोपाल भार्गव भी हैं, उनमें नरोत्तम मिश्रा भी हैं, और एक नाम हम भूल जाते हैं, बीजेपी प्रदेश प्रदेश अध्यक्ष बी डी शर्मा, वो भी मुख्यमंत्री पद के दावेदार हैं।
बीडी शर्मा भी हैं। बिल्कुल
और मोदी और शाह साहब बड़े चौंकाऊ फैसले ले सकते हैं। हो सकता है कि वो इनके बीच में से कोई ऐसा नाम निकाल के दे दें जिसकी किसी ने कल्पना ही नहीं की थी। एक बड़ा नाम है ज्योतिरादित्य सिंधिया, जो पर्दे के पीछे रहे, उन्होंने कभी दावा नहीं किया कि मैं मुख्यमंत्री की रेस में हूँ। वो हमेशा कहते हैं मैं मुख्यमंत्री पद की दौड़ में नहीं हूँ, लेकिन वे दौड़ में हैं और मुख्यमंत्री पद के लिए उन्होंने कांग्रेस छोड़ी थी, ये नहीं भूलना चाहिए।
बिल्कुल सर। चुनावी तारीखों की घोषणा होने के बाद से गहमा गहमी मध्य प्रदेश में रोज यही एक चर्चा, हर चाय, हर चौपाल, हर जगह पर कि किसकी सरकार बनेगी, कौन जीतेगा, कौन हारेगा। तीन दिसंबर का दिन है आज और ये ऐतिहासिक दिन हम इसको कह सकते हैं, क्योंकि 160 का आंकड़ा पार करती हुई बीजेपी नजर आ रही है, कांग्रेस सिमट गई है। ऐसी परिस्थिति में अब गहमा गहमी इस बात की है, अब जो रोमांच है वो इस बात का है कि बीजेपी में मुख्यमंत्री कौन होगा। आप हमारे साथ यूँ ही जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।